कहते हैं जब किसी भी बंदे के दिल में आग लग जाती है तो मंजिल कितने भी नामुम्किन क्यों नहों बंदे के लिए हालात में मुम्किन बन जाती है और कुछ ऐसी जिद और कुछ ऐसी कहानी है ड्रेक फिकर किंग संदेव सिंग की जिसने एक सिंपल से बंदे को होकी का पेनाल्टी स्पेसलिश्ट बना दिया जो आज हराहों की लबर के दिलों की धड़कान है क्योंकि आज हर बंदा इस बंदे की सक्सेस से रूबरू है लेकिन इस सक्सेस से पहले इस बंदे की कहानी और भी तरदनाख है पर वो कहते हैं ना कि हाथ पार डर्द बंदे को बेहाथ कामयाब पना जाता है कभी अपने मौपत के खातिर मैदान में उतरने बाला ये बंदा जब अपने देश के लिए खेलना चाहता था तो एक एकसी टिंट हो जाता है रेन के सफर के तोरां संदीब के पीट पर एक कोली लगती है जिसकी बज़े से ये बंदा पूरी तरह से गायल हो जाता है और इस एकसी टिंट के बाद ये बंदा पूरी तरह से पैरलाइस हो जाता है दो साल तक इस बंदे का मैदान से कोई बास्ता ना रहा ऐसा बक्त जब ये बंदा अपना सब कुछ खो शुका था और ऐसे बक्त पर कई सारे बंदे हार मान जाते हैं मैदान छोड़ देते हैं और जो बंदा असानी से मैदान छोड़ दे फिर वो सूर्मा कैसा और दुनिया के हर एक चैंपियन में एक चीज़ तो कामन होती है जो ने हर हालात में चैंपियन मना देती है और वो है जिद वो है भूक जो हर मुस्किल हालात में बंदे को कभी भी हार मानने नहीं देती और ऐसे मुस्किल भरे हालातों में संदीप ने फिर से खेला इस्टार्ट किया हौकी में माना जाता है कि पूरा गेम पेंट पर डिपेंड करता है और यही वो वज़य थी जो संदीप के सबनों को आरे हाथों ले रही थी लेकिन कहता है ना कि दुनिया के हालात हार मान जाते हैं जब कस्तिया खुद जित पर एड़ी होती है जिन्दगी के इस तरदनाक मंजर के बाद संदीप ने कभी भी पीछे मुड़कर नहीं देखा और वो कारनामक कर डाला जो किसे भी आम बंदे के लिए संभवत था साल 2009 में संदीप सिंग ने 13 साल बाद भारत के लिए सुल्तान सा ट्राफिक को जीत कर दुनिया को बता दिया कि चैंपियन बंदा हमेशा चैंपियन होता है क्योंकि वो जिन्दगी को अपने दंपर जीता है और उके दंपर तो सिर्फ उसके जनाजे उठते हैं दोस्तों संदीप के बारे में उनके भाई बताते हुई कहते हैं कि संदीप के गोली लगने के बाद संदीप ने एक सपना सजोय बल्ड कप खेलने का जो पूरी दुनिया को नामुम्किन लगा लेकिन पूरी दुनिया में कुछी लोग ऐसे थे जिने पिलेट था कि संदीप बल्ड कप खेल सकता है क्योंकि लोजर बंदे हमेशा खुद में निगेटिव पॉइंट सर्च करने लगते हैं लेकिन संदीप ने ऐसा कुछ भी ने किया गोली लगने के बाद जब संदीप को होस आता है तो उसका पहरा सबाल था कि मैं बल्ड कप कैसे खेलूगा कोई आम बंदे एक छोटी सी चोट पर काम ना करने के लाग बहाने ढूंड लेता है लेकिन चेंपियन बंदे के पास एक ही मकसद काफी होता है अपने मकसद में कामयाब होने के लिए क्या तुम्हारे पास ऐसा मकसद है क्या तुम अपने मकसद में कामयाब होगे जरूर तुम अपने मकसद में कामयाब होगे फुल पापर डबल एनरजी के साथ उन पहानों पर अटेक कर दो जो तुम्हें रोक रहे हैं जो तुम्हें तुम्हारे मंचल को पाने से रोक रहे हैं और अगर ये वीडियो तुम्हें पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर सेयर कर देना और हाँ अगर आपको मुझे से बात करना है तो मैं आपको मिल रहाँ गों इंस्टाग्राम पर इंस्टाग्राम के लिंग नीचे डिस्क्रिप्टन बॉक्स पर है नहीं तो मिलूँगा नेट्ले वेडियो में जाए जाए भारत